नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Shastri स्वागत करता हूं आपका अपने jyotish सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हुए। आज हम चर्चा करेंगे तुला लगन के अंदर चंद्रदेव यानी चंद्रमा का किस तरह का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तुला लगन के अंदर चंद्रमा किस तरह के इफेक्ट देगा, किस तरह के रिजल्ट देगा libra ascendant के अंदर। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लगन कुंडली की बात हो रही है, राशि कुंडली की नहीं, क्योंकि लगन कुंडली के हिसाब से ही प्रेडिक्शंस एक्यूरेट होता है। चंद्र कुंडली का भी बहुत प्रभाव पड़ता है, पर मेनली लगन कुंडली। तो अगर लगन में सात है, पहले भाव में सात, तो तुला लगन की कुंडली हुई निश्चित रूप से। अब चंद्रमा की जो राशि होती है वह कर्क होती है, तो कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा हुए, तो दसवें भाव के स्वामी हुए चंद्रमा। क्योंकि शुक्र और चंद्रमा पूर्ण रूप से मित्रता नहीं होती, तो पर दसवां भाव मिला चंद्रमा को, जो कि रोजगार और कर्म, पिता और मान सम्मान की दृष्टि से दसवां भाव बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसलिए चंद्रमा सम बने, यानी उनके प्लेसमेंट से ही पता चलेगा वो कारक है या मारक है। अगर प्लेसमेंट अच्छा तो कारक, मारक अगर बेकार है तो मारक। अंश, अगर चंद्रमा खराब है, उनका अंश कम है, तो वो अपना नकारात्मक फल में कमी करेंगे। अगर वो खराब है और वो बली है तो खराब फल भी बहुत ज़्यादा देंगे। चंद्रमा कुंडली में अच्छी है और उनके अंश कमी है तो अच्छा फल कम देंगे, देंगे तो अच्छा ही पर कम, पर कुंडली में प्लेसमेंट अच्छा है और बल भी बहुत ज़्यादा है तो अच्छा फल भी उतना ही अच्छा होगा। यानी अंश देखना, चलित कुंडली में जरूर देख लीजिए। चलित कुंडली ऐसे लगन कुंडली चलित कुंडली में ग्रह एक जैसे ही होते हैं, पर कभी कभी सपोज करो चंद्रमा पंचम भाव में है और चलित कुंडली से अष्टम में, छठे भाव में बैठेंगे, फिर वो छठे भाव के प्रभाव देंगे, पंचम के नहीं देंगे। या वो छठे भाव में बैठे हैं, शिफ्ट हो जाते हैं पंचम भाव में, तो इसका मतलब वो पंचम भाव के प्रभाव देंगे। तो चलित कुंडली को भी आपको देखना है। दृष्टि बहुत महत्वपूर्ण होती है चंद्रमा के ऊपर। अगर शनि की दृष्टि पड़ जाए या पाप ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो चंद्रमा पीड़ित हो जाता है, मानसिक रूप से व्यक्ति परेशान रहता है, घबराहट बेचैनी रहती है। तो दूसरे ग्रहों की भी दृष्टि चंद्रमा पर जरूर देखिएगा, ये सब चीजें भी आपको देखनी है। फिलहाल हम बात करते हैं, चंद्रमा अगर लगन में बैठा है तो सुखी, चंचल, माता का सुख, भावुक, देखने में सुंदर और रोजगार की दृष्टि से अच्छा, धन की दृष्टि से अच्छा, और अपनी जिंदगी में सुख धन बड़ी प्यार से और अच्छी तरह से कमाता है। जिंदगी के अंदर उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। माता का और पानी से जातक को लगाव रहता है। तो चंद्रमा लगन में बैठा जातक को बहुत अच्छा बनाता है, सुखी बनाता है, धनी बनाता है। दूसरे भाव में जातक की आंखें अच्छी, चेहरा सुंदर, भावुकता, बोली बहुत अच्छी, दो से ज़्यादा उसको आ, बोली होती है जातक की, और नमकीन खाने का शौकीन होता है जातक। जब धनी होता कुटुंब का पूर्ण रूप से लाभ मिलता है। चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में रोजगार तो अच्छा जाएगा जाएगा, साथ ही साथ जातक धन भी बहुत कमाता है, कुटुंब का भी पूर्ण रूप से लाभ मिलता है। धनु राशि में अगर चंद्रमा, तो धनु राशि में चंद्रमा जो होता है, अगर धनु लगन देखोगे तो चंद्रमा त्रिक भाव में आ जाता है, तो इसलिए धनु राशि में चंद्रमा बहुत अच्छा नहीं माना जाता और धनु राशि अग्नि तत्व की है, चंद्रमा जो है जल तत्व है, तो यहाँ पे थोड़ा सा रोजगार में दिक्कतें होगी। हालांकि मेहनत करेगा ज़्यादा तो रिजल्ट जरूर आएगा, पर बहुत मेहनत करने के बाद जब थोड़े रिजल्ट में कमी आएगी, जहाँ पे दस रुपये मिलने चाहिए वहाँ पे सात आएंगे, इस तरह से आप समझ सकते हैं। चतुर्थ भाव में चंद्रमा मकर राशि का, तो यहाँ पे किसी भी प्रकार से शनि से संबंध हो जाए तो मानसिक रूप से परेशान करेगा, घबराहट करेगा, माता के घुटनों में या माता को कहीं से, माता की सेहत में दिक्कत, दोनों के साथ मतभेद। हालांकि दसवीं सातवीं दृष्टि से रोजगार को देख रहा है तो सुख तो देगा, रोजगार में भी वृद्धि करेगा, पर थोड़ी रुकावटें भी देगा। पर यहाँ पे भी चंद्रमा बहुत खराब नहीं माना जाएगा। इसके साथ साथ कुंडली के अंदर अगर हम पंचम भाव में बात करें तो पंचम भाव का चंद्रमा भी यहाँ केंद्र का मालिक होकर त्रिकोण में बैठा तो अच्छा है, निश्चित रूप से अच्छा फल देगा। और संतान के बाद ज़्यादा देखा गया कि और रोजगार में वृद्धि, और जातक अगर नेवी के क्षेत्र में हो या समुद्री चीज़ों का व्यापार करे तो बहुत फायदा होता है। और जातक के जो रिलेशन होते हैं वो भी बहुत अच्छे रहते हैं। और निश्चित रूप से केंद्र का मालिक त्रिकोण में हो जाता है तो चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में हंड्रेड परसेंट फायदा होता है। पर ये राशि कुंभ की है तो मानसिक चिंता जरूर देगा। छठे भाव में चंद्रमा मन को पीड़ित करता है, रोजगार में दिक्कत देता है, गुप्त शत्रु बना रहता है, अनजाना भय बना रहता है, डाइजेशन में दिक्कत रहता है और कप प्रवृत्ति बढ़ा देता है, पानी का भय बना रहता है और मानसिक शारीरिक रूप से दिक्कत देता है। सप्तम भाव में चंद्रमा बहुत अच्छा मेष राशि में बैठा है, वैवाहिक जीवन के बाद भाग्योदय होता है, जातक को विवाह का भी सुख मिलता है, जातक की जो पत्नी होती है सुंदर होती है, देखने में बहुत भावुक होती है और निश्चित रूप से रोजगार, वैवाहिक जीवन, धन की दृष्टि से बहुत अच्छा देखा गया है। अगर मंगल बहुत अच्छा है तो निश्चित रूप से बहुत अच्छा फायदा देगा, निश्चित रूप से वैवाहिक जीवन के बाद भूमि का भी योग बनेगा। सप्तम भाव में अगर, अष्टम भाव में अगर मान लो चंद्रमा है तो यहाँ पे ऊंच के तो होके बैठ जाते हैं। अगर जातो गुप्त शत्रु, गुप्त ज्ञान यानी साइंटिस्ट या रिसर्च के क्षेत्र में करे और सूर्य अच्छा है तो बहुत आगे बढ़ता है, पर यहाँ पे रुकावटें जरूर करेगा, मानसिक शारीरिक रूप से बाधा देगा। चंद्रमा की दशा में रोजगार में दिक्कत होगी, मानसिक परेशानी होगी, हर चीजों में बाधा होगा, दिक्कतें पीछा नहीं छोड़ेंगी। हालांकि चंद्र सूर्य का स्थिति अच्छी है तो साइंटिस्ट या रिसर्च के क्षेत्र में जातक अच्छा होता है। भाग्य भाव में चंद्रमा अगर बैठा है मिथुन राशि में तो यहाँ पे दसवें भाव का स्वामी भाग्य भाव में बैठा है तो निश्चित रूप भाग्य का भी फायदा, अगर बुध भी बहुत अच्छे है तो भाग्य का भी साथ मिलेगा, रोजगार में भी वृद्धि होगी, मान सम्मान में भी फायदा होगा, पिता की और माता की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे भी चंद्रमा सभी प्रकार के सुख जातक को देगा। चतुर्थ भाव में तो, दसम भाव में तो निश्चित रूप से अपनी खुद की राशि में है तो रोजगार में तो वृद्धि करेगा ही करेगा, हंड्रेड परसेंट करेगा, मान सम्मान देगा, पद प्रतिष्ठा देगा, यश कीर्ति देगा, सुखी दे, सुखी रहेगा जातक, धनवान रहेगा, हंड्रेड परसेंट फायदा देगा। बस यहाँ पे पाप करे से दृष्टि ना हो, चंद्रमा अगर बली है और गुरु से दृष्टि अगर हो गई तो निश्चित रूप से जातक को और फायदा होगा, राजयोग जैसे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। गुरु कहीं प्रतियुति में है, युति में है या कहीं से दृष्टि चंद्रमा पे दे रहा है तो।
एकादश भाव में चंद्रमा सिंह राशि होती है जातक की, अगर जहाँ चंद्रमा बैठे तो वहाँ पे राशि भी कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे जातक निश्चित रूप से स्वतंत्र विचारों का होगा, रोजगार की दृष्टि से अच्छा, एकादश भाव में बैठ के लाभ कराएगा जातक को, हर ग्यारहवें दिन बढ़िया फायदा मिलेगा, सोमवार के दिन में जातक को लाभ मिलेगा। शिव जी की उपासना करे तो निश्चित रूप से रोजगार में भी वृद्धि होगी। बारहवें भाव में चंद्रमा मन, मन का मन को दिक्कत देता है, मानसिक रूप से परेशान, तनाव, घबराहट, माता की सेहत में दिक्कत, रुकावटें, खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, व्यय बहुत होता है और मेडिकल शारीरिक रूप से दिक्कत और गुप्त शत्रु भय बना रहता है। इस तरह की दिक्कतें जातक को देखने को निश्चित रूप से मिलेगी। छठे, आठवें, बारहवें भाव में है चंद्रमा तो निश्चित रूप से दिक्कत पैदा करेगा, मानसिक रूप से परेशानी, घबराहट, बेचैनी करेगा। देखिए दूसरा भाव जो है चंद्रमा का, यहाँ पे भी कहीं ना कहीं चंद्रमा है तो अच्छा है, यहाँ पे निश्चित रूप से तुला लगन के अंदर अगर वो बैठ जाता है धन दूसरे राशि में तो धन का तो बढ़ाएगा, बट यहाँ पे देखना मंगल का प्लेसमेंट कैसा है। अगर मंगल खराब हुआ तो यहाँ पे चंद्रमा नीच के भी हो जाते हैं तो फिर धन का अभाव भी करा देते हैं, बट कहीं भी, भी चंद्रमा का प्लेसमेंट बहुत अच्छा है या दूसरे भाव पे मंगल की दृष्टि या गुरु की दृष्टि है तो निश्चित रूप से फिर तो धन का प्रभाव मिलेगा। बट किसी प्रकार भी अगर मंगल स्थिति में अच्छा नहीं है या गुरु मंगल की दृष्टि नहीं है तो यहाँ पे थोड़ा उल्टे भी योग बन जाते हैं, यानी धन और कुटुंब का लॉस भी हो जाता है, अभाव भी देखा जाता है और निश्चित रूप से वैवाहिक जीवन के अंदर भी थोड़ी सी मतभेद देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना करना मत भूलिएगा। त्रिक भाव का चंद्रमा हो या नीच का हो तो तांबे के लोटे से सूर्य को जल दे, माप की दूध जल से शिवलिंग को अभिषेक करें और ओम नमः शिवाय का जाप करें, शिव जी की आराधना करें। धन्यवाद। तुला लगन के अंदर चंद्रमा का रतन पहनने की आपको जरूरत नहीं है।